हमें क्यों इस बात को कहने में शरम आती है कि हम उत्तरा खंडी है हमें क्यों इस बात को मानने में शरम आती है कि हमारा कल्चर इतना रिच है जहां पर देवता नाशते हैं जहां पर जागर होता है हम बड़ी नत को पहनते विच इस नाव बिकम अ फैशन ट्रेंट पर वो फै आस्तित पर गर्व करिये, नाज करिये, जब तक आप वो नहीं कर पाएंगे, हम कुछ नहीं कर पाएंगे and being a पहाडी, being a producer and actor, मैं यह बोलना चाहूंगी, कि प्लीज अपने subject में conviction लाइए, हम पहाडी संस्कृती सब्विता को बहुत अच्छे से दिखा सकते हैं, आपका जो शोव आ रहा है, उसके बारे में कुछ बताएंगे, क्या वो कहनियों से किस तरीके से केंदरित है, किन-किन मुद्दो का आप उसमें टच्छाएंगे, कहानी मैं बहुत एक्जाक्ली तो भी आप लों को नहीं बता पाऊंगे, बट सर्टनी मैं बताना चाहूंगे आप लों को किस तरीके से जो हमारी पहाड की असलिए प्रॉब्लम्स थी, जैसे पलायनवाद हमारे पहाड का एक सबसे बड़ा प्रॉब्लम है, उसको किस तरीके से, किस ब्यूटफुल तरीके से, बड़े ही फण एंड स्विफ्ट वे में हम लोगों ने इस शो में दिखाने की कोशिश करी है, किस तरीके से, हम लोगों ने, जो कि मिलट मिशन हमारे सरकार का एक चलाया, वह बहुत बड़ा मिशन है, विच इस आक्चली दॉइंग वंडर्फुल थिंग्स, उसको हमने किस तरीके से, बहुत ब्यूटफुली इसमें इंकॉर्परेट के है, हमने दिखाया है कि गाउं के लोग कैसे सीधे साधे होते हैं, वादी अंत्रव मैंने जैसे आपको बताया, ऐसी चूटी चूटी चीजें आप उसमें देखेंगे कि आपको लगेगा कि, जिस तरीके से पंचायत जैसे सीरीज ने वो उत्तरप्रदेश के कल्चर को एक पहचान देला है, हमने पता चला कि अच्छा, उनके अतिति सत्कार का तरीका कैसे होता है, वो लौकी लेके जाते हैं के दूसरे के गर, वो पहाड़ी डू, हम उत्राकंडी लोग क्या करते हैं, कैसे करते हैं और किस तरीके से, हाव इंडिया मीट्स भारत, यह हमारे शुका टागलाइन है, तो I'll be waiting and I think we all should be waiting to see this on screen. कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो सकते हैं,